नमस्कार, Haryana News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ नुपुर सक्सेना। स्वागत है आप सभी का हल्ला बोल में। किसान और सरकार के बीच तालमेल और खटखट अलग अलग समय पर सामने आती रहती है। आपको बता दें कि प्रदेश में इन दिनों गेहूं की कटाई चल रही है। कई एकड़ में किसानों की फसल लहरा रही है, लेकिन किसानों की मेहनत पर एक खतरा हर समय मंडराता रहता है और वो है बिजली की लटकती तारें, जो बेवक्त की मुसीबत बनकर किसानों की मेहनत को खाक कर देती है। लटकती हुई तारों में शॉर्ट सर्किट की घटनाएं होना आम बात हो गई है, जिसके चलते किसानों को कई महीनों की मेहनत देखते ही राख बन जाती है। ऐसे में किसानों के नुकसान के लिए कौन जिम्मेदार है? बिजली विभाग की लापरवाही किसानों के लिए बड़ी मुसीबत बनी हुई है। विभाग की इसी लापरवाही के खिलाफ आज हम हल्ला बोल रहे हैं कि आखिर क्यों मेहनतकश किसानों पर विभाग की लापरवाही भारी पड़ रही है। तो नंबर्स लगातार फ्लैश कर रहे हैं, इन नंबर्स पर कॉल करिए, हल्ला बोल में अपनी राय रखिए। बिजली की लटकती तारों का आखिरकार कब समाधान हो पाएगा? खेती पर झूलती तारों पर कब पड़ेगी विभाग की नजर? तो हल्ला बोल में आज ये तमाम वो सवाल है जो हम उठा रहे हैं। नंबर्स भी लगातार फ्लैश कर रहे हैं, आप फोन उठाइए, कॉल करिए। बिजली की तारों से फसलों को बचाने की जिम्मेदारी किसकी है? किसानों को हो रहे नुकसान का जिम्मेदार कौन है? मेहनत पर लापरवाही आखिरकार क्यों भारी पड़ रही है? नंबर्स लगातार टीवी स्क्रीन पर डिस्प्ले कर रहे हैं, फोन उठाइए, हल्ला बोल में अपनी राय रखिए। लापरवाही की आग में लगातार किसानों की फसलें जल रही है। बिजली विभाग की लापरवाही कहीं ना कहीं किसानों पर भारी पड़ती हुई नजर आ रही है। लटकती तारों से फसलों में आग का डर रहता है। महीनों की मेहनत जो होती है किसानों की, वो मिनटों में स्वाहा हो जाती है। नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर है, कॉल करिए, अपनी राय रखिए। इन दिनों गेहूं की कटाई प्रदेश में चल रही है, कई एकड़ में किसानों की फसल लहरा रही है, लेकिन किसानों की मेहनत पर हर समय एक ही खतरा मंडराता रहता है और वो है बिजली की लटकते हुई तारें, जो बेवक्त की मुसीबत बनकर किसानों की मेहनत को खाक कर देती है। लटकती हुई तारों से शॉर्ट सर्किट की घटनाएं होना अब आम बात हो चुकी है, जिसके चलते किसानों की कई महीनों की मेहनत देखते ही राख बन जाती है। तो हल्ला बोल में आज ये तमाम सवाल है जो हम उठा रहे हैं। खेतों पर झूलती तारों पर कब पड़ेगी विभाग की नजर? बिजली की तारों से फसलों को बचाने की जिम्मेदारी किसकी है? किसानों को हो रहे नुकसान का जिम्मेदार कौन है? मेहनत पर लापरवाही आखिरकार क्यों भारी पड़ रही है?
दिए गए नंबर्स पर कॉल करिए, हल्ला बोल में हल्ला बोलिए, अपनी राय रखिए। किसानों की मेहनत से उगाई गई फसल आखिरकार क्यों लापरवाही की आग की भेंट चढ़ जाती है? बिजली विभाग की अनदेखी आखिरकार क्यों मुसीबत बन जाती है किसानों के लिए? महीनों की मेहनत मिनटों में स्वाहा हो जाती है। आखिरकार बिजली की लटकती तारों का आखिरकार कब समाधान होगा? खेतों पर झूलती तारों पर विभाग की कब नजर पड़ेगी? हल्ला बोल में ये तमाम सवाल है जो हम उठा रहे हैं। हरियाणा में इन दिनों गेहूं की कटाई चल रही है, कई एकड़ में किसानों की फसल लहराई रही है, लेकिन किसानों की मेहनत पर हर समय एक ही खतरा मंडराता रहता है और वो खतरा है बिजली की लटकती हुई तारें, जो बेवक्त की मुसीबत बनकर किसानों की मेहनत को खाक कर देती है। क्योंकि लटकती हुई तारों से कहीं ना कहीं शॉर्ट सर्किट होने का डर रहता है। शॉर्ट सर्किट की घटनाएं होना आम बात हो चुकी है, जिसके चलते किसानों की कई महीनों की मेहनत देखते ही राख बन जाती है। ऐसे में किसानों के नुकसान के लिए कौन जिम्मेदार है? बिजली विभाग की लापरवाही किसानों के लिए बड़ी मुसीबत बनी हुई है। विभाग की इसी लापरवाही को लेकर आज हम हल्ला बोल रहे हैं कि आखिरकार क्यों मेहनतकश किसानों पर बिजली विभाग की लापरवाही भारी पड़ रही है। और हमारे पहले कॉलर सोनीपत से मनीष जुड़ चुके हैं। मनीष बोलिए हल्ला।
जी, जिस तरह से ये तारों का खेल देखा जा रहा है खेतों में, जिस तरह से तार चारों तरफ बिछे हुए हैं और फसलों को नुकसान पहुंच फसलों को नुकसान पहुंच रहे हैं, इस पर प्रशासन को तुरंत ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर प्रशासन इस पर ध्यान नहीं देंगे तो किसानों को बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है और आ, किसानों को अगर नुकसान होगा तो ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि ये हमारे अन्नदाता हैं और इन पर इन पर जो है सरकार को ध्यान देना चाहिए।
हम्म
तो इसीलिए इस चीज को जल्द से जल्द सुलटाने के लिए, सुलझाने के लिए प्रावधान लाए जाने चाहिए।
शुक्रिया मनीष आपका हल्ला बोल में कॉल करने के लिए और अपनी राय देने के लिए। तो आप भी फोन उठाइए, हल्ला बोल में बोलिए हल्ला। क्या सोचते हैं आप, बिजली की तारों से फसलों को बचाने की जिम्मेदारी किसकी है? किसानों को हो रहे नुकसान का आखिरकार कौन जिम्मेदार है? मेहनत पर लापरवाही आखिरकार क्यों भारी पड़ रही है? नंबर्स लगातार फ्लैश कर रहे हैं, हल्ला बोल में कॉल करिए, बोलिए हल्ला, अपनी राय रखिए। बिजली विभाग की अनदेखी किसानों के लिए मुसीबत बनती जा रही है। किसानों की महीनों की मेहनत मिनटों में स्वाहा हो जाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं लटकती तारों से फसलों में आग का डर रहता है। हल्ला बोल में बोलिए हल्ला।
हरियाणा में इन दिनों गेहूं की कटाई चल रही है। कई एकड़ में किसानों की फसल लहरा रही है, लेकिन किसानों की मेहनत पर एक खतरा हर समय मंडराता रहता है और वो है बिजली की लटकती तारें, जो बेवक्त की मुसीबत बनकर किसानों की मेहनत को राख में बदल देती है। किसानों की फसलें अक्सर लापरवाही की आग में जल जाती है। बिजली विभाग की अनदेखी किसानों के लिए बड़ी मुसीबत बन जाती है। लटकती बिजली की तारों से फसलों में कहीं ना कहीं आग का डर रहता है। अक्सर ऐसी घटनाएं सामने आती है जब किसानों की फसलों में आग लग जाती है, किसानों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ता है। तो आज के हल्ला बोल में ये वो तमाम सवाल है जो हम उठा रहे हैं कि बिजली की लटकती तारों का आखिरकार कब समाधान निकल पाएगा, खेतों पर झूलती तारों पर कब पड़ेगी बिजली विभाग की नजर, बिजली की तारों से फसलों को बचाने की जिम्मेदारी किसकी है, किसानों को हो रहे नुकसान का जिम्मेदार कौन है, मेहनत पर लापरवाही आखिरकार क्यों भारी पड़ी है। तो नंबर्स लगातार फ्लैश कर रहे हैं, हल्ला बोल में कॉल करिए, अपनी राय रखिए। किसानों की मेहनत एक ही बार में खाक हो जाती है। और हमारे साथ चरखी दादरी से जयपाल जुड़ चुके हैं। जयपाल बोलिए हल्ला।
हाँ जी मैडम, ऐसे है। हेलो,
जी।
बिजली जब ये कटाई नहीं थी, फसल नहीं थी, जब बिजली दिन में तीन घंटे देते थे। अब बिजली सुबह आठ बजे से शाम चार बजे भी देते हैं, रात को बिजली नहीं दे रहे बिल्कुल भी।
हम्म हम्म
दस से बारह काटते हैं, दो से चार। रात को भी कोई पक्षी नहीं बैठा तार पर और कुछ नहीं होता। दिन में ज्यादा लाइट दे रहे हैं, इसलिए कहीं से पक्षी बैठ जाता है, कहीं तार शार्ट हो जाते हैं और फसल कटी हुई है, कुछ कट रही है।
हम्म हम्म
तो ये बिजली वालों की गलती है, दिन में आजकल ज्यादा बिजली दे रखी है।
हम्म ठीक है जी, शुक्रिया आपका हल्ला बोल में अपनी राय रखने के लिए।
इन रात।
तो बिजली विभाग की अनदेखी किसानों के लिए मुसीबत बनती जा रही है। लटकती तारों से फसलों में आग का डर रहता है। किसानों की महीनों की मेहनत मिनटों में खाक हो जाती है। हल्ला बोल में आज ये तमाम सवाल है जो हम उठा रहे हैं, नंबर्स लगातार फ्लैश कर रहे हैं। कॉल करिए, बोलिए हल्ला। आपको क्या लगता है कि बिजली की लटकती तारों का समाधान कब होगा? खेतों पर झूलती तारों पर कब पड़ेगी बिजली विभाग की नजर? बिजली की तारों से फसलों को बचाने की जिम्मेदारी किसकी है? किसानों को हो रहे नुकसान का जिम्मेदार कौन है? मेहनत पर लापरवाही आखिरकार क्यों भारी पड़ रही है?
तो किसानों की महीनों की मेहनत मिनटों में स्वाहा हो जाती है, क्योंकि बिजली विभाग पूरी तरह से लापरवाह हो जाता है और इसी लापरवाही की आग में किसानों की मेहनत से उगाई गई फसल जलकर खाक हो जाती है। किसानों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ता है। हल्ला बोल में अपनी राय दीजिए, नंबर्स लगातार डिस्प्ले कर रहे हैं। लटकती तारों से फसलों में आग का डर रहता है। आज इसी लापरवाही के खिलाफ हम हल्ला बोल रहे हैं कि आखिरकार क्यों मेहनतकश किसानों पर विभाग की लापरवाही भारी पड़ रही है। तो हल्ला बोल में कॉल करिए, अपनी राय रखिए। इन दिनों गेहूं की कटाई हरियाणा में चल रही है। कई एकड़ में किसानों की फसल लहरा रही है, लेकिन किसानों की इस मेहनत पर शॉर्ट सर्किट का खतरा हमेशा मंडराता रहता है, जो बेवक्त की मुसीबत बनकर किसानों की मेहनत को खाक कर देती है। लटकती हुई तारों से शॉर्ट सर्किट की घटनाएं होना आम बात हो गई है, जिसके चलते किसानों की कई महीनों महीनों की मेहनत देखते ही राख बन जाती है। तो ऐसे में हल्ला बोल में आज हम यही सवाल उठा रहे हैं कि किसानों के नुकसान के लिए कौन जिम्मेदार है? बिजली विभाग की लापरवाही आखिरकार कब रुकेगी, क्योंकि ये लापरवाही किसानों के लिए बड़ी मुसीबत बनी हुई है। हमारे साथ एक और कॉलर सुमित कुमार जुड़ चुके हैं। सुमित, बोलिए हल्ला।
जी मैम, ये किसानों का बहुत नुकसान हो रहा है मैम।
हम्म तो सुमित, इस बिजली की लटकती तारों का समाधान कब होगा?
ये बिजली की तारों से दिक्कत होती है मैम। सरकार को इनको ढक देना चाहिए, जैसे वो तारें चल रही हैं दूसरी प्लास्टिक वाली।
हम्म हम्म
हाँ जी।
शुक्रिया सुमित आपका हल्ला बोल में कॉल करने के लिए और अपनी राय रखने के लिए। तो बिजली विभाग की इसी लापरवाही के खिलाफ आज हम हल्ला बोल रहे हैं कि आखिरकार क्यों मेहनतकश किसानों पर विभाग की लापरवाही भारी पड़ रही है। किसानों की महीनों की मेहनत मिनटों में स्वाहा हो जाती है। मेहनत पर लापरवाही क्यों भारी पड़ रही है? नंबर्स भी लगातार फ्लैश कर रहे हैं, इन नंबर्स पर कॉल करिए, हल्ला बोलिए, अपनी राय रखिए। खेतों पर झूलती तारों पर बिजली विभाग की नजर कब तक पड़ पाएगी? बिजली की तारों से फसलों को बचाने की जिम्मेदारी किसके पास है? और किसानों को जो इस आगजनी की घटना से नुकसान होता है उसके लिए जिम्मेदार कौन है? ये वो तमाम सवाल है जो हम हल्ला बोल के जरिए उठा रहे हैं। नंबर्स लगातार फ्लैश कर रहे हैं, फोन उठाइए, कॉल करिए और बोलिए हल्ला, क्योंकि किसानों की महीनों की मेहनत बिजली विभाग की लापरवाही के चलते मिनटों में खाक हो जाती है।
तो हरियाणा में इन दिनों गेहूं की कटाई चल रही है। कई एकड़ में किसानों की फसलें लहरा रही है, लेकिन किसानों की मेहनत पर हमेशा से ही बिजली की लटकती तारों का खतरा मंडराता रहता है। तो ये आप देख रहे थे सी एम मनोहर लाल की जन विकास रैली और उनके साथ में विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता भी मौजूद थे। चलिए एक बार फिर से रुख कर लेते हैं अपने खास कार्यक्रम हल्ला बोल का। प्रदेश में इन दिनों गेहूं की कटाई चल रही है और कई एकड़ में किसानों की फसलें लहरा रही है, लेकिन किसानों की मेहनत पर एक ही खतरा हर समय मंडराता रहता है और वो है बिजली की लटकती तारें। तो आज के हल्ला बोल में हम यही सवाल उठा रहे हैं कि इस लापरवाही पर आखिरकार कब लगाम लगेगी। नंबर्स लगातार फ्लैश कर रहे हैं, इन नंबर्स पर कॉल करिए, बोलिए हल्ला। बिजली विभाग की अनदेखी क्योंकि किसानों के लिए कई बार मुसीबत बन जाती है। लटकती तारों से फसलों में आग का डर रहता है। किसानों की महीनों की मेहनत मिनटों में स्वाहा हो जाती है। तो क्या लगता है आपको, बिजली की लटकती तारों का कब हल निकल पाएगा? खेतों पर झूलती तारों पर कब बिजली विभाग की नजर पड़ पाएगी? और बिजली की तारों से फसलों को बचाने के लिए आखिरकार कौन जिम्मेदार है? किसानों को जो इस आगजनी की घटना से नुकसान होता है उसके लिए कौन जिम्मेदार है? मेहनत पर लापरवाही क्यों भारी पड़ रही है? तो ये वो तमाम सवाल है जो आज के हल्ला बोल हम उठा रहे हैं। बिजली विभाग की इसी लापरवाही के खिलाफ हम हल्ला बोल रहे हैं कि आखिरकार क्यों मेहनतकश किसानों पर विभाग की लापरवाही भारी पड़ रही है। नंबर्स लगातार फ्लैश कर रहे हैं, नंबर्स पर कॉल करिए, बोलिए हल्ला। बिजली की लटकती तारों का समाधान कब निकल पाएगा? क्योंकि अक्सर ऐसा देखा जाता है कि बिजली विभाग की लापरवाही का खामियाजा कहीं ना कहीं किसानों को भुगतना पड़ता है। उनकी महीनों की मेहनत मिनटों में जलकर खाक हो जाती है। लटकती तारों से फसलों में आग का डर रहता है। बिजली विभाग की इसी लापरवाही के खिलाफ आज हम हल्ला बोल रहे हैं। और हमारे साथ चेन्नई से प्रेम जुड़ चुकी है। प्रेम, बोलिए हल्ला।
मैम मैम खाली ये खेतों पर बिजली के तार का नहीं है, पूरे हरियाणा में अगर आप शहर शहर घूमते हैं तो वहाँ देखेंगे कि तारों का झुंड इस हिसाब से है कि कोई भी वक्त मोहल्ले में कहीं भी आग नहीं हो सकती है।
नमस्कार। हम्म
ये बहुत बार आपने टीवी पर अपने चैनल पर दिखाया है।
हम्म
आज देखा जाए तो जहाँ पे इलेक्शन होते हैं उसमें जैसे अभी यू पी में इलेक्शन हुए तो योगी मोदी योगी कहते हैं हमारे प्रधानमंत्री साहब ने और वहाँ के सी एम साहब ने कहा देखिए बनारस में झुंड के झुंड तार लटक रहे थे, हमने सब तार को ऐसे कर दिया वैसे कर दिया। तो जिस समय हरियाणा में इलेक्शन होंगे तभी हट सकते हैं ये कि उनकी सरकार केंद्र में है, उनकी सरकार यहाँ है। लेकिन यहाँ पे एक दस्तूर बन गया है कि लोगों को घूस देने के लिए काम किए जाते हैं। ये मोदी जी की पॉलिसी है शुरू से, कोई भी तरह की घूस दे के लोगों को वोट के वक्त में अपनी तरफ खींच लो, पहले काम मत करो।
हम्म
तो ये तार जो है खाली शहरों में आप जाके देखिए, जगह जगह आग जलने की घटना हो सकती है, खाली किसानों के खेतों पर नहीं है।
हम्म
तो ये सब पॉलिसी जो राजनीतिक स्टंट चल रहे हैं, इसके बदौलत अपना शहर, अपना गांव, अपना देश उन्नति नहीं कर पा रहा है।
हम्म
और ये सबसे बड़ी पॉलिसी जो है ये इसी कारण से है कि वोट जब मिलेंगे उस समय इस चीजों को काम में लिया जाएगा, उससे पहले ये कोई चीज को काम में नहीं लेते हैं।
हम्म
ये पॉलिसी हो गई है।
हम्म ठीक है, शुक्रिया प्रेम आपका हल्ला बोल में अपनी राय रखने के लिए। तो आज के लिए हल्ला बोल में मेरे साथ बस इतना ही, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।